आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 4G phone को 5G phone kaise banaye, या यूं कह सकते हैं आप कि 4G phone में 5G net kaise chalayen. तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास भी एक 4G phone है, तो आज की इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ अपने इस 4G phone में 5G net चला के दिखाने वाला हूं। तो टोटल आपको तीन सेटिंग करनी होगी, जिन तीन सेटिंग्स को करने के बाद मैं लाइव प्रूफ के साथ आपको अपने इस 4G phone में 5G net चला के दिखाने वाला हूं। तो टोटल तीन सेटिंग है, कौन सी तीन सेटिंग है? सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। तो यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट का, तो आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेटवर्क एंड इंटरनेट के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा भी नहीं, चौथा ऑप्शन मिलता है डाटा सेवर का। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन में डाटा सेवर ऑफ है या ऑन है। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल फोन में ऑन होगा तो समझ जाना आप अपने 4G phone में 5G net नहीं चला पाएंगे। तो इसलिए कहने का मतलब है आपको यहाँ पर इस ऑप्शन को ऑफ रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो जैसे ही आप इसको ऑप्शन को ऑफ रखेंगे तो ये आ गई पहली सेटिंग। अब यहाँ पर आपको करना है, आपको ऊपर दिख रहा होगा वाईफाई के साथ नीचे मोबाइल नेटवर्क, तो आपको मोबाइल नेटवर्क के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप मोबाइल नेटवर्क के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियोस को कंप्लीट वॉच करना है। अगर आपने वीडियोस का जरा भी पार्ट स्किप किया तो हो सकता है कोई आप इंपॉर्टेंट सेटिंग मिस कर जाए, देन बाद में आप कमेंट में लिखेंगे सर कि आपकी इस वीडियो में मैं अपने 4G phone में 5G net नहीं चला पाया। तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियोस को कंप्लीट वॉच करना है। तो जो तीन सेटिंग मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने ये तीन सेटिंग्स करनी, मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ अपने 4G phone में 5G net चला के दिखाने वाला हूं। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करें, तो जैसे ही आप मोबाइल एंड इंटरनेट के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करें, तो जैसा कि आप देख रहे हैं मोबाइल डेटा के साथ नीचे लिखा है रोमिंग, तो आपको इस रोमिंग के ऑप्शन को ऑन रखना है, बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपने ऑप्शन ऑफ रखा तो समझ जाना आप अपने 4G phone में 5G net नहीं चला पाएंगे। तो आपको इस ऑप्शन को ऑन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे उस पर स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा एडवांस को, तो आपको एडवांस के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप एडवांस के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको स्क्रॉल करना है, ऊपर आना है। तो जैसे आप ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा होगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का, तो आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप एक्सेस पॉइंट नेम्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन खुल के आएंगे, मोबाइल ऑफिस का, एयरटेल एमएमएस का। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन आएंगे, तो आपको राइट साइड पर टॉप करने पर सर्च के साथ थ्री डॉट्स होंगे, तो आपको थ्री डॉट्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप थ्री डॉट्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ही ऑप्शन आएगा रीसेट टू डिफॉल्ट, तो आपको रीसेट टू डिफॉल्ट के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे थोड़ा आपको यहाँ पर वेट करना है, रिस्टोरिंग डिफॉल्ट APN setting, ये देखिए आपके बता रहा है reset default setting APN has been completed. तो जैसे ही आप कंप्लीट हो जाएगी तो ये आ गई पहली सेटिंग। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी सेटिंग करनी है, तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको दूसरी सेटिंग करनी है, आपको वापस अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप अपने फोन की सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आप बॉटम में आ जाएंगे। बॉटम में आपको दिख रहा होगा गूगल का, सिस्टम का, अबाउट फोन का, तो आपको अबाउट फोन के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप अबाउट फोन के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, तो आपको बॉटम में देख रहा होगा बिल्ड नंबर, तो आपको बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना है। कितनी बार? सात बार। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। तो दोस्तों जैसे ही आप सात बार टैप कर देंगे बिल्ड नंबर पर, तो अब जो भी आपने सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा उस सिक्योरिटी पैटर्न को आपने यहाँ पर लगा देना है। तो जैसे ही आपने सिक्योरिटी पैटर्न लगा दिया, आपको बता रहा है you are now developer, यानी कि हमारे मोबाइल फोन में अब डेवलपर का ऑप्शन एनेबल हो गया। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा 99% परसेंट जो एंड्रॉइड मोबाइल्स है उनमें जो है डेवलपर का ऑप्शन एक्टिवेट नहीं होता, वो हमें खुद से एक्टिवेट करना होता है। तो कैसे एक्टिवेट करना है, मैंने सिंपल सा प्रोसेस आपको बताया। नीचे आना है, अबाउट फोन के आइकन पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपको बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना है, तो आपके मोबाइल फोन में डेवलपर का ऑप्शन एक्टिवेट कर दिया जाएगा। तो जैसे ही हम एक्टिवेट करेंगे तो एक्टिवेट करने के बाद हमें कहाँ मिलेगा वो, तो आपको स्क्रॉल करना है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा नीचे सिस्टम का आइकन, तो आपको सिस्टम के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सिस्टम के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको एडवांस के आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे मल्टीपल यूजर के साथ नीचे डेवलपर ऑप्शन, तो आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप डेवलपर ऑप्शन के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग खुल के आ जाएगी। तो दोस्तों मान के चले कि आपने अपने मोबाइल फोन में डेवलपर ऑप्शन को एक्टिवेट कर दिया लेकिन आपको नहीं मिल रहा है, तो अब आपको कैसे ढूंढना है, पहले आपको एक्टिवेट करना है, फिर आपको सिंपली सेटिंग्स में आने के बाद ऊपर सर्च वाले आइकन पर सर्च करना है D E V E L O P E R. तो जैसे आप डेवलपर लिखेंगे थोड़ा आपको यहाँ पर वेट करना है। तो जैसे आप डेवलपर लिख के आगे करेंगे देखिए डेवलपर ऑप्शन आ गया, तो आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप अपनी डेवलपर सेटिंग में आ जाएंगे। तो जैसे ही आप डेवलपर सेटिंग में आ जाएंगे, अब यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि आपको दूसरी सेटिंग्स क्या करनी है जिसकी मदद से आप जो अपने 4G phone में 5G नेट इजिली से चला पाएंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो पहली सेटिंग आती है आपको डबिंग की, तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर दूसरी सेटिंग यहाँ पर आ जाएगी नेटवर्किंग की, तो आपको नेटवर्किंग में स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिख रहा है वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग का। तो जैसे ही आप वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग के ऑप्शन को आपने एनेबल कर देना है। इस ऑप्शन को एनेबल करने से ये बेनिफिट होगा, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, रिड्यूस बैटरी टेयर, यानी कि जो भी आपके मोबाइल फोन की बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है वो भी प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। एंड इंप्रूव नेटवर्क परफॉर्मेंस, यानी कि जो भी आपकी नेटवर्क परफॉर्मेंस है वो भी इंप्रूव होने वाली है। यानी कि जहां आपके मोबाइल फोन में 4G नेट आता है तो अब आपके मोबाइल फोन में 4G की जगह 5G की तरह नेट आने लगा। तो जैसे आप ये सेटिंग करेंगे अब आपको यहाँ से बैक आ जाना, तो डायरेक्ट आपको बैक आ जाना, ये सेटिंग कर दी आपने। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन के होम स्क्रीन पर जो भी ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर का। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पावर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में पहले वो दो सेटिंग करनी है, लास्ट पर आपको अपने मोबाइल फोन को रिस्टार्ट कर देना है। तो मैं आपको बता दूंगा रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होने वाला नहीं है। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट कर देंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन को ओपन करना है। तो अब आपके मोबाइल फोन में 4G की जगह 5G की तरह नेट आने वाला है। तो दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.